Odisha के प्रेस ब्रीफिंग में आपका स्वागत है। Odisha से मैं आपको सूचना देना चाहता हूं कि Odisha में अभी तक 7,577 सैंपल टेस्ट किए गए हैं एवं अभी तक पॉजिटिव केसेस 60 पाए गए हैं Odisha में। पिछले 48 घंटे में एक भी संख्या की वृद्धि नहीं हुई है, कोई नया पॉजिटिव केस Odisha में सामने नहीं आया है। अगर हम पॉजिटिव केसेस का प्रतिशत देखें तो Odisha में ये ज़ीरो दशमलव शून्य दशमलव सात नौ है। इन 60 पॉजिटिव केसेस में 19 व्यक्ति रिकवर कर चुके हैं, इनमें से कुछ अपने घर जा चुके हैं एवं कुछ अभी क्वारंटाइन में हैं। एक व्यक्ति की मृत्यु हुई है एवं टोटल 40 व्यक्ति हैं जो कि एक्टिव केस हैं अभी और वे स्वास्थ्य लाभ कर रहे हैं हॉस्पिटल में। आप जैसा जानते हैं, Odisha राज्य सरकार ने COVID-19 exclusive 24 COVID-19 hospital आरंभ हो चुके थे। इस बीच में पिछले 24 घंटे में एक और COVID-19 hospital आरंभ हुआ है, वो है पुरी जिले में, जहां 200 बेड का एक कोविड हॉस्पिटल आरंभ किया गया है। इस प्रकार से जो हमारा लक्ष्य है 35 COVID-19 hospital बनाने का, उसमें से 25 हम लोग आरंभ कर चुके हैं एवं अगले 2 से 3 दिन में बाकी जो 10 हॉस्पिटल हैं वो भी आरंभ हो जाएंगे। उसके बाद Odisha के सभी 30 जिलों में एक एक COVID-19 hospital आरंभ हो जाएगा। अन्य हॉस्पिटल में हमारे कोई भी COVID-19 patient नहीं है। आप जैसा जानते हैं कि Odisha में जो 60 पॉजिटिव केसेस पाए गए उसमें से 46 केस भुवनेश्वर में थे, जिसमें भुवनेश्वर के का 45 केस था एवं एक केस जो कि वेस्ट बंगाल से यहाँ आए थे, हॉस्पिटल में भर्ती हुए थे, उनका केस है। तो इस प्रकार से टोटल 46 केस पाए गए हैं भुवनेश्वर में एवं राज्य सरकार इसको काफ़ी सीरियसली ले रही है एवं इसके लिए भुवनेश्वर शहर के लिए एक विशेष स्ट्रैटेजी राज्य सरकार के द्वारा बनाया गया है एवं राज्य सरकार ने लक्ष्य लक्ष्य रखा है कि अगले 7 दिन के अंदर भुवनेश्वर शहर में हम 5000 टेस्ट करेंगे। जो आईसीएमआर का प्रोटोकॉल है एवं राज्य सरकार आईसीएमआर के प्रोटोकॉल के बेसिस पे अपना प्रायोरिटी लिस्ट बनाई है, उस प्रायोरिटी लिस्ट के अनुसार अगले 7 दिनों में हम लोग 5000 टेस्ट करेंगे ताकि भुवनेश्वर में ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट हो सके एवं अगर कहीं कोई पॉजिटिव केस है तो उसकी सूचना। राज्य सरकार ने एक और बड़ा महत्वपूर्ण निर्णय लिया है।
पब्लिक प्लेसेस पे थूकना, पान खाकर हो या तंबाकू का सेवन कर पब्लिक प्लेसेस में थूकने को भी इंडियन एपिडेमिक भी फाइन लगाया जाएगा। जैसा आप जानते हैं कि इंडियन एपिडेमिक एक्ट में एक संशोधन करके उड़ीसा राज्य सरकार ने दंड की राशि को भी बढ़ा दिया है। प्रथम तीन उल्लंघन पे दो सौ रुपया एवं उसके बाद पाँच सौ रुपया की दंड राशि निर्धारित की गई है। इसी प्रकार से आप जानते हैं कि अभी उड़ीसा में काफ़ी ऐसे लोग फंसे हुए हैं जो अन्य राज्यों से हैं, जो यहाँ काम करने के लिए आए थे। इस प्रकार के सतहत्तर हजार पाँच सौ लोगों को, सतहत्तर हजार पाँच सौ व्यक्तियों को दो हजार पाँच सौ तिरासी कैंप के माध्यम से उनके आवासन की व्यवस्था, उनके भोजन की व्यवस्था, उनके मेडिसिन की व्यवस्था, ये सभी प्रकार की व्यवस्था उनके लिए की गई है। इसी प्रकार से उड़ीसा में आप जैसा जानता जानते हैं, पके हुए खाना उपलब्ध, पके हुए भोजन उपलब्ध कराने का एक कार्यक्रम चलाया जा रहा है एवं जो भी निराश्रय एवं निसहाय लोग हैं जो खुद खाना नहीं बना सकते हैं, वैसे व्यक्तियों के लिए ये पका हुआ भोजन उनको उपलब्ध कराया जाता है पूरे राज्य में। और मैं जैसा आपको बताते आ रहा हूं कि करीब तीन लाख पचहत्तर हजार लोग इस स्कीम से लाभान्वित हो रहे हैं प्रत्येक दिन। लॉकडाउन को सफल बनाने के लिए पुलिस के द्वारा भी कार्रवाई की जा रही है। पिछले 24 घंटे में 122 लॉकडाउन के उल्लंघन का मामला दर्ज किया गया है विभिन्न थानों में और इन सभी के अंतर्गत करीब अभी तक दो सौ बावन लोगों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर आपके सामने उड़ीसा अपडेट लेकर हम हाजिर होंगे। धन्यवाद।